नमस्कार, One India में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ मोहित खान T20 World Cup 2021 के लिए भारती टीम को सबसे मजबूर टीम माना जा रहा था लेकिन जब टूनमेंट शुरू हुआ तो विराट की टीम सामने वाली टीमों के सामने जूसती भी नजर आई हाल ये रहा कि सबकी चहिती टीम अपने पहले ही राउंड में हार कर फाइनल मुकाबले से पहले ही T20 World Cup से बाहर हो गई अब जब T20 World Cup 2021 को बीते हुए कुछ समय हो गया है तो टीम के पूर कप्तान और मौजुदा समय के BCCI प्रेसिडेंट सौरोग गांगोली ने इस महत्पुन टूनामेंट पर अपना बयान दिया है उन्होंने T20 World Cup 2021 में खिलाड़ों के परदशन को बीते पांस सालों में ICC टूनामेंट का सबसे खराब परदशन बताया है T20 World Cup 2019 में हमने पूरे टूनामेंट के दोरान बहत्रीन परदशन किया लेकिन हम सेमी फैनल मुकाबले में न्यूजिलेंड के खिलाफ आर गए गांगोली ने कहा हाल ही में खतम हुए T20 World Cup में हमने जिस तरह से खेला मैं उससे थोड़ा निराश हूँ मुझे लगता है कि पिछले 4-5 वर्ट शो में जो मैंने किर्केट देखा है उसमें ये सबसे खराब परदशन था उन्होंने आगे बात करते हुए कहा कि मुझे नहीं समझ आया कि क्या समस्या थी लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि हमारे खिलाडी T20 World Cup 2021 में खुल कर नहीं खेल पाए उन्होंने आगे कहा कभी कभी बड़े मुकाबलों में ऐसी स्थीती देखने को मिलती है ऐसे मौकों पर खिलाडी फस से जाते हैं टीम इंडिया को पाक और कीवी के खिलाफ जब खेलते हुए देख रहा था उस वक्त लग रहा था जैसे टीम अपना 15% शमता के साथ मैदान में उतरी है बता दें ICC पूरुष्टी 20 वर्लकप 2021 के शुरुवाती दो मुकाबलों में भारती टीम ने पाकिस्तान और निजलेंड के खिलाफ खेले थे टीम इंडिया को अपने इन दोनों मुकाबलों में बुरी तरह से हार मिली थी इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट के लिए आप बने रहें One India के साथ